Hello dear student, welcome to AEC Plus digital platform of advance engineering classes. I hope आप अच्छे होंगे, मस्त होंगे, आप अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू कर रहे होंगे। आपकी प्रिपरेशन को और बूस्ट करने के लिए, इफेक्टिव बनाने के लिए aec plus लेकर आया है आगाज सीरीज। इसमें हम लोग देखने वाले हैं टीसीएस ऑल ओवर इंडिया जितने भी एग्जाम कंडक्ट करवा चुकी है, हम लोगों ने सब्जेक्ट वाइज एनालिसिस करके एक सीरीज बना दिया है जिसका नाम है आगाज। इससे आपको टीसीएस फोबिया जो आपके मन डर बैठा हुआ है मन में, उसको दूर भगाने के लिए हम लोगों ने पूरे मेहनत कर लिया है। बस आपका काम है कंटिन्यूटी बना के जुड़े रहना। इससे आपको ये हेल्प मिलेगा कि अगर आप 2024 में कोई भी एग्जाम टारगेट कर रहे हैं, चाहे वो SSC JE हो, RRB JE हो या कोई भी स्टेट AJE हो, आपको इससे बहुत ही हेल्प होने वाला है। क्योंकि हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं डिटेल में हम लोग पूरे क्वेश्चन को सोल्व कर रहे हैं, सिर्फ ऑप्शन यहाँ पे टिक नहीं कर रहे हैं। चलिए ओके, चलिए लास्ट क्लास में हम लोगों ने कितना 7 लेक्चर हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया। आज आपका 8वां लेक्चर है। हम लोगों ने क्या देख रहे थे, बेसिक देख रहे थे, किसका, बेसिक ऑफ RCC देख रहे थे। इसमें हम लोग LSM का भी क्वेश्चन देख रहे थे, WSM का क्वेश्चन देख रहे थे, उसी को हम लोग आगे बढ़ा रहे हैं। आज आपका एट्थ, आठवां लेक्चर है। आपका काम क्या है, आपका काम है कि आपका जो भी इंपॉर्टेंट आपको पॉइंट लगे उसको शॉर्ट नोट्स में एड ऑन करते रहना, क्योंकि यही आपको लास्ट में एग्जाम से पहले रिविजन करने में हेल्प करने वाला है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन का पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन का अरेंजमेंट आप अपने अकॉर्डिंग अरेंज कर लीजिएगा, आपका मतलब है सिर्फ क्वेश्चन से। ओके, चलिए देखते हैं पहला number question. Select the correct option from the following statement related to limit state of design of a structure as per IS 800227। ये किसका कोड है सर? ये स्टील का कोड है, लेकिन आपका RCC में क्वेश्चन आ गया तो डरने की जरूरत नहीं है। The limit state of strength are those associated with failure under the action of probable and most unfavorable combination of loads designed using appropriate partial safety factor। ये बोल रहा है सर, जो लिमिट स्टेट ऑफ स्ट्रेंथ से जो डिजाइन करते हैं उसमें हम लोग क्या करते हैं, फेलुअर का जो कंसीडरेशन करते हैं, किसके लिए, आपका लोड कॉम्बिनेशन करते हैं, किसके लिए, प्रोबेबल लोड करते हैं और अनफेवरेबल लोड को कॉम्बिनेशन करते हैं। इसलिए तो हम लोग उसको, उसके लिए हम लोग क्या partial factor of safety use करते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पर देखें, जैसे डेड लोड लाइव लोड है, उसके लिए हम लोग पार्शियल फैक्टर सेफ्टी कितना यूज करते हैं, 1.5। तो यही बोल रहा है कि आप सर जो आपका जो failure under action of probable and unfavourable combination of load design using appropriate partial safety of factor, यानी कि ऑप्शन आपका क्या है, ये सही है। सेकंड ऑप्शन बोल रहा है the limit state of serviceability include deformation, deflection, vibration and corrosion. आपको मैंने बताया था कि जो limit state of collapse है और लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसेबिलिटी है, दोनों में डिफरेंस क्या है ये भी मैंने आपको बता चुका हूं, और उसका क्या क्या इसके अंदर आता है ये मैंने बता चुका हूं। यहां पे बोला sir limit state of serviceability ये क्या बताता है, ये बताता है जो स्ट्रक्चर आपने बनाया वो आपके लिए यूजेबल है या नहीं है, सर्विसेबल है कि नहीं, यानी ड्यूरेबिलिटी की बात करता है आपका लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसेबिलिटी।
इसमें क्या क्या आता है सर? इसमें डिफॉर्मेशन आता है, डिफ्लेक्शन आता है, वाइब्रेशन आता है, कोरोजन आता है। ये ऑप्शन आपका क्या है, आपका करेक्ट आंसर है। और क्या आता है इसमें? और इसमें आपका क्या आता है, फायर भी आता है। ये आपका लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसिबिलिटी में आता है। लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स में क्या आता है? उसमें आपका क्या आता है, उसमें आता है आपका टॉर्सन आता है, आपका कंप्रेशन आता है, ये सब आपका आता है लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स में। तो ये सब एग्जांपल आपको ध्यान ध्यान रखना, यानी ऑप्शन आपका क्या है, दोनों सही है। हम लोग इसमें लोड कॉम्बिनेशन के लिए हम लोग क्या partial factor of safety use करते हैं, पहला ऑप्शन ये बोल रहा है, और हम लोग लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसिबिलिटी में ये ये एग्जांपल होता है, यानी बोथ आपका क्या हो गया यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया। Both statement are true, option A is the correct answer of this question. चलिए A is the correct answer. Question number second देखिए, according to limit state theory and as taken as IS 456 the maximum compressive strain, क्या पूछ रहा है, the maximum compressive strain in concrete in axial compression is taken as. Axial compression की बात कर रहा है, हम लोग हम लोग वहां पे मैक्सिमम कंप्रेसिव स्ट्रेन कितना लेता है, कितना लेते हैं जब आपका क्या है एक्सियल कंप्रेशन, यानी कि कॉलम की बात कर रहा है। तो इसके बारे में थोड़ा सा समझिए, एक सेकेंड, अब ध्यान से समझिए। इसमें क्या लग रहा है सर, इसमें आपका क्या लग रहा है, इसमें आपका क्या लग रहा है, लोड लग रहा है अपना। लोड कितना लग रहा है आपका, पी लोड लग रहा है, पी यू मान लेते हैं, आपका अल्टीमेट लोड लग रहा है कॉलम पे, ठीक है। हम इसमें प्लान दिखा रहे हैं आपको कि इसमें क्या है, अगर रेक्टेंगुलर आपका क्या है, रेक्टेंगुलर आपका क्रॉस सेक्शन है तो हम लोग चार नंबर ऑफ बार, मिनिमम चार बार हम लोग यूज करते हैं, ये आपका शो कर रहे हैं। इसमें क्या है, इसमें क्या है आपका, इसमें क्या है कि आपका बिल्कुल आपका कहाँ सीजी पे लग रहा है, कहाँ पे लग रहा है, सीजी पे लग रहा है। ये आपका न्यूट्रल एक्सिस है, बिल्कुल लोड कहाँ पे लग रहा है आपका कॉलम के सीजी पे लग रहा है, यानी कि इसेंट्रिसिटी इसमें क्या है, इसेंट्रिसिटी जीरो है, इसेंट्रिसिटी जीरो है यानी कि इसमें मोमेंट भी क्या आएगा, जीरो आएगा। तो कोड ने बताया कि आप जब क्या कर रहे हैं, maximum compressive stress in concrete in axial compression ले रहे हैं, तो कितना हम लोग लेंगे इस यहाँ पे, यहाँ पे हम लोग लेंगे स्ट्रेन लेंगे कितना, 0.002, यानी कि 0.2% हम लोग स्ट्रेन लेंगे, कोड ने बताया। फिर क्या बताया, फिर बताया कोड ने, और क्या बताया कोड ने, ध्यान से समझिएगा। कोड ने बताया कि सर इस पे क्या लग रहा है, लोड लग रहा है जो कि सीजी पे नहीं है। लोड कहाँ पे, सीजी पे नहीं है, तो सीजी पे नहीं है यानी कुछ ना कुछ इसेंट्रिसिटी है। इसेंट्रिसिटी जैसे ही आएगा तो क्या करेगा, मोमेंट आ जाएगा। तो हम यहाँ पे डायरेक्ट शो कर रहे हैं, यहाँ पे क्या आ रहा है, मोमेंट आ रहा है। ओके, चलिए अब क्या है, इसमें भी आपका ये क्या है, सरिया शो कर दिए। अब इसमें बोलता है कि सर जब आपका कुछ इस तरह से वेरिएशन हो, जब आपका लोड इसमें एक्सियल के साथ साथ बेंडिंग भी आ गया, क्या इसमें सिर्फ और सिर्फ एक्सियल आ रहा है, एक्सियल लोड लग रहा है, लेकिन इसमें क्या लग रहा है, एक्सियल प्लस, दोनों आपको एजम्पशन याद रखना, इसलिए मैं डायग्राम से समझा रहा हूं। जब इसमें आपका लोड के साथ साथ आपका मोमेंट भी आ रहा है तो क्या होता है, जो लिस्ट कंप्रेस्ड फाइबर आता है, यहाँ पे आपका जो स्ट्रेन आता है, कोड ने बताया कि सर zero point zero zero three five minus zero point seven five epsilon naught, और यहाँ पे आया आपका zero point seven five epsilon naught. ये आपको ध्यान रखना है। कब ये वैल्यू कब आएगा, ये आएगा strain in least compressed fibre. दोनों वैल्यू आपको याद रखना है। जब आपका एक्सियल लोड लग रहा है तो सर स्ट्रेन कितना आएगा आपका 0.002 आएगा। कितना 0.002, यानी कि परसेंट पे फॉर्म पे पूछे तो 0.2%। और जब आपका लोड के साथ आपका मोमेंट भी आ रहा है, यानी लोड आपका क्या कुछ इसेंट्रिसिटी पे लग रहा है, तब आपका जो स्ट्रेन का वेरिएशन होता है आपका लिस्ट फाइबर पे कितना होता है 0.0035 माइनस 0.75 एप्सिलॉन नॉट, और आपका यहाँ पे होता है कितना 0.75 एप्सिलॉन नॉट। ये दोनों वैल्यू आपको याद रखना है। आपसे क्वेश्चन में क्या पूछा सर, क्वेश्चन पूछा सर आप बता दिए maximum compressive strain in concrete in axial compression, यानी कि सिर्फ और सिर्फ एक्सियल कंप्रेशन की बात कर रहा है, तो आपका कितना स्ट्रेन आएगा 0.002 आएगा, यानी आपका बी आपका करेक्ट आंसर हो गया। ओके, एक चीज और ध्यान रखिएगा, maximum compressive strain in concrete in bending बोले, क्या इन बेंडिंग, तो यहां पे होता है आपका 0.0035। वर्ड को पकड़ना है आपको, क्या बोल रहा है इसको ध्यान देना है। अगर आपसे बात बोल दे कि आपका इन बेंडिंग की बात करें तो आपको ये वैल्यू लेना है। बेंडिंग वर्ड जब आ गया तो आपको कितना मैक्सिमम स्ट्रेन इन concrete में कितना आएगा 0.0035 आएगा। कितना 0.00035 आएगा। और इसके लिए कितना आता है सर, कम एक्सियल कंप्रेशन के कितना आता है, 0.002 आता है। ये डिफरेंसेस है, ये आपको एजम्पशन याद रखना है। चलिए बी आपका क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया। अगले क्वेश्चन में मूव करते हैं, question number 3। According to IS 456, what is the partial safety factor for load in case of limit state of collapse when the dead load and live load are taken into account? ये पूछ रहा है सर, बताइए आईएस कोड के अकॉर्डिंग बताइए कि जो आप partial safety factor लेते हैं किसमें, लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स में, किसके लिए, डेड लोड और लाइव लोड के लिए कितना हम लोग लेते हैं। आपको मैंने बताया था कि हम लोग कितना लेते हैं, 1.5 लेते हैं। कितना, 1.5 लेते हैं हम लोग इसके लिए, dead load plus live load के लिए। और अगर आपका 1.5 और 0.9 लेते हैं किसके लिए, dead load plus wind load या अर्थक्वेक लोड। अगर आपका डेड लोड के साथ विंड लोड या अर्थक्वेक लोड आ जाए तो हम लोग 1.5 और 0.9 लेते हैं। 0.9 किसके लेते हैं, ओवर टर्निंग के लिए, जब डैम वगैरह डिजाइन करते हैं उसमें हम लोग लेते हैं। ओके, वहीं पे हम लोग 1.2 किसके लिए, dead load plus live load plus और क्या हम लोग लेते हैं, विंड लोड और अर्थक्वेक लोड, यानी तीनों का कॉम्बिनेशन आ जाएगा। Dead load, live load plus wind load, earthquake का आ जाएगा। तो हम लोग कितना partial safety factor लेते हैं, 1.2। ये किसके लिए होता है आपका, लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स के लिए होता है। किसके लिए, लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स। इसके लिए आपको partial safety factor आपको याद रखना है। ऐसे ही आपका किसके लिए होता है, सर्विसिबिलिटी के लिए होता है, जो मैंने बता दिया है। यहाँ पे क्या आ जाएगा, 1 आ जाएगा, और यहाँ पे आपका आ जाएगा 1 आ जाएगा, यहाँ पे 1 डेड लोड में आ जाता है, और आपका 0.8 आ जाएगा, अ, लाइव लोड में, और विंड लोड अर्थक्वेक में आपका 0.8 का मल्टीप्लीकेशन आ जाएगा। तो आपसे यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ पूछा है कि इसके लिए कोलैप्स के लिए डेड लोड लाइव लोड का partial safety factor कितना लेते हैं, 1.5, यानी डी आपका क्या हो गया यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया। ओके, आई होप आपको क्लियर हो रहा होगा, आप रिविजन करते रहिए। चलिए question number 4, a doubly reinforced section is used when, ये पूछ रहा है कि आप डबली रेनफोर्स सेक्शन कब यूज करेंगे। आपको ऑप्शन दिया हुआ है, इससे बताना है। सबसे पहले समझिए कि डबली रेनफोर्स जो होता है, ये मतलब समझिए कि सिंगली और डबली में डिफरेंस समझिए। सिंगली में क्या होता है सर, सिंगली में हम लोग जो रेनफोर्समेंट देते हैं सिर्फ और सिर्फ टेंशन जोन में देते हैं। कहाँ पे, टेंशन जोन में प्रोवाइड करते हैं। वहीं पे हम लोग डबली में, डबली में कहाँ पे देते हैं, जो डबली रेनफोर्स सेक्शन है इसमें हम लोग कहाँ देते हैं, compression and tension both. Doubly reinforcement में हम लोग कंप्रेशन में तो देते ही देते, टेंशन में तो देते ही देते हैं, साथ में हम लोग कंप्रेशन जोन में भी हम लोग क्या रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करते हैं। फिर हम लोग और किस किस, अ, रीजन से प्रोवाइड करते हैं डबली रेनफोर्समेंट, अगर आपका, अगर आपका क्या width and depth are restricted. अगर आपका विड्थ और डेप्थ आपको रिस्ट्रिक्ट कर दिया जाए तब आपको ऑप्शन बचता है कि हम लोग सिर्फ और सिर्फ डबली पे जा सकते हैं। और कब दे सकते हैं, जब आपका bending moment, ultimate bending moment जो है आपका ज्यादा आ जाए, किससे आपका ज्यादा आ जाए, जब आपका अल्टीमेट बेंडिंग मोमेंट से अल्टीमेट बेंडिंग मोमेंट ज्यादा आ जाए, मतलब जो बेंडिंग मोमेंट आपने कैलकुलेशन करके निकाले, जो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट है, लिमिटिंग बेंडिंग मोमेंट है, उससे ज्यादा वैल्यू आ गया तो आपको डबली में जाना पड़ेगा। ये दो रीजन है आपका जब आप डबली प्रोवाइड करेंगे, जब आपका विड्थ, जब आपका क्या विड्थ, जब आपका विड्थ एंड डेप्थ आपका रिस्ट्रिक्टेड हो तब हम लोग प्रोवाइड करते हैं, और जब आपका बेंडिंग मोमेंट आपका ज्यादा हो लिमिटिंग बेंडिंग मोमेंट से तब हम लोग प्रोवाइड करते हैं। ऑप्शन पढ़िए, additional safety is needed, no. Beam has restrict high bending moment, no. Size of beam is restricted, size of beam बोले तो विड्थ एंड डेप्थ की बात कर रहा है, तो अगर रिस्ट्रिक्टेड हो तो हम लोग क्या प्रोवाइड करेंगे, हम लोग डबली रेनफोर्स प्रोवाइड करेंगे, यानी ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो गया। और एक क्या होगा, आपका अल्टीमेट बेंडिंग मोमेंट क्या होगा, ज्यादा आ जाए लिमिटिंग बेंडिंग मोमेंट से तब हम लोग प्रोवाइड करेंगे। सी आपका करेक्ट आंसर हो गया। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए। In the limit state design method limiting moment of resistance, क्या पूछ रहा है, limiting moment of resistance, यानी for a singly reinforced section for F Y दो सौ पचास के लिए आप बता दिए sir limiting moment of resistance क्या होगा जब आप सिंगली रेनफोर्स डिजाइन कर रहे हैं। तो बी क्या बता रहा है, विड्थ बता रहा है, डी आपका इफेक्टिव डेप्थ बता रहा है, एफ वाई यील्ड स्ट्रेंथ बता रहा है, एफ सी के characteristic compressive strength of concrete बता रहा है, आपका गिवन ऑप्शन दिया हुआ है। चलिए इसके बारे में देखते हैं। ये आपको फिगर क्या है, विजिबल होगा, ये फिगर, फिगर विजिबल है। हम लोग क्या किए, हम लोग एक कंक्रीट का सेक्शन लिए जो कि जिसका डेप्थ हम लोग इफेक्टिव डेप्थ डी माने और आपका बी कितना विड्थ माने, हम लोग बी माने। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पे क्या है, आपका सरिया लगा हुआ, इसके नीचे आपका क्या हुआ, क्लियर कवर होता है, और इस, इसके, इसके बीच में क्या होता है, इफेक्टिव डेप्थ हम लोग लेते हैं डी डैश, और ठीक है, और आपका जो डिस्टेंस है न्यूट्रल एक्सिस से हम लोग कितना एक्सियल लिमिट ले लिए। आपको मैंने बताया था कि अगर बेंडिंग में है तो हम लोग कितना maximum compressive strain लेते हैं, zero point zero zero three five लेते हैं। ये आपका क्या हुआ, स्ट्रेन डायग्राम हो गया। ये आपका कंप्रेशन में और टेंशन में कितना होता है sir, zero point zero zero two plus zero point eight seven F Y E S. ये वैल्यू अभी आपके पूछ चुका है एग्जाम में, तो आपका कंप्रेशन की वैल्यू भी याद रखना, साथ में टेंशन की वैल्यू याद रखना है। चलिए अब जो है इसका जो वेरिएशन जब स्ट्रेस डायग्राम बनाएंगे तो आपका जो zero point zero zero two strain होता है वहां तक आपका वेरिएशन क्या होता है, रेक्टेंगुलर होता है। क्या रेक्टेंगुलर। उसके बाद आपका जो होता है क्या होता है, पैराबोलिक वेरिएशन होता है। तो जब निकाल के कैलकुलेशन में पाया गया कि आपका जो है ना, ये जो आपका जो सीजी है कहाँ, इसमें जो निकालेंगे सीजी तो कितना three by seven X U पर आएगा और इसके नीचे four point seven X U पर आएगा।
और आपका 0.42 एक्सयू पर लाई कर रहा है और आपका जीरो और ये माइनस करेंगे डी में से तो D minus zero point four two XU आएगा। ये सब आपको विजुअलाइज, आप अगर थ्योरी पढ़े होंगे तो आप इसको अच्छे से समझ रहे होंगे। ओके, चलिए कैलकुलेशन करने के बाद ये देखा गया कि अगर आप एफ ई कितना 250 यूज कर रहे हैं तो एक्सयू मैक्स जो आएगा 0.53 डी आएगा, एग्जाम में कई बार पूछा है। साथ में हम लोग जो एम यू लिमिट निकालेंगे कितना आएगा zero point zero point one four eight F C K B D square, कितना zero point one four eight F C K B D square किसके लिए आया 250 के लिए, इसी 215 के लिए है और ये एफ ई 500 के लिए। ये तीनों वैल्यू आपको याद रखना है। इसको याद कैसे करिएगा, देखिए ये जो है ना आपका 48 से कितना 10 की कमी आया, कितना 10 की कमाई कमी आया, फिर आपका 5 की कमी आया, तो आप ऐसे याद रख सकते हैं 10 की कमी देन 5 की कमी, तीन वैल्यू आपको याद रखना है। ठीक है, इसको कैसे निकालते हैं, जब C इक्वल टू टी करिएगा, जब आप निकालिएगा, आपको मोमेंट निकालना है, मोमेंट निकालने के लिए क्या करिएगा, मोमेंट निकालने के आपको क्या करना पड़ेगा, क्या मोमेंट इक्वल टू होगा C इंटू लीवर आर्म, मतलब जो लीवर आर्म है वो करिएगा। तो सी कितना आया था आपका 0.36 F C K X U B into lever arm कितना है सर, लीवर आर्म है D minus zero point four two X U. जब ये वैल्यू से आप निकालिएगा, जब यहाँ पे आप एक्स यू की वैल्यू पुट करिएगा जो आपके 250 के लिए कितना है सर, जो 0.53, तो आप जब पूरे को सोल्व करिएगा तो यही आपका रिलेशन तीनों आएगा। तो ये रिलेशन आज के बाद आपसे क्या करना है, डायरेक्ट याद रखना है। अब आपको बार बार प्रूव करने की जरूरत नहीं पड़े, बस डायरेक्ट याद रखना है। आपको क्वेश्चन में किसके लिए पूछा है, क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है किसके लिए, 250 के लिए, यानी 250 के लिए कौन सा होगा 0.148 F C K B D square, कितना 0.148 F C K B D square. और भी आपसे पूछ सकता है 415 के लिए और 500 के लिए, तो आपको याद होना चाहिए। ऑप्शन डी आपका क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 6 देखिए। Which load combination satisfy the value of partial safety factor for live load as कितना 1.05 in case of limit state of strength, यानी कि कोलैप्स की बात कर रहा है। लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स में आप बताइए लाइव लोड 1.05 कौन सा फैक्टर में हम लोग कंसीडर करते हैं, आपका ऑप्शन दिया हुआ है। चलिए इसको आपको ये टेबल भी आपको लोड कॉम्बिनेशन जो मैंने आपको लास्ट में बता रहा था पहले क्वेश्चन में, यहाँ पे भी आपको लोड कॉम्बिनेशन जो है क्या है यहाँ पे ध्यान रखना है। ओके, चलिए आपसे पूछा कि 1.05 लाइव लोड किसमें हम लोग करते हैं। ओके, तो देखिए यहाँ भी करते हैं हम लोग और यहाँ भी करते हैं, यानी दो में करते हैं। ऑप्शन क्या क्या हो सकता है, dead load, live load, crane load हो सकता है, या dead load, live load, crane load plus wind load या अर्थक्वेक लोड हो सकता है। क्वेश्चन देखिए, dead load, live load, crane load, यानी कि ये आपका क्या हो गया, आपका यहीं पे देखिए ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो गया।
इसलिए मैं बोल रहा हूं कि ये टेबल आपको क्या है सर, ये टेबल आपको अच्छे से याद होना चाहिए। आज इसके लिए पूछ दिया, कल आपका कोई और डिफरेंट कॉम्बिनेशन पूछ सकता है। ये आपका लिमिट स्टेट ऑफ स्ट्रेंथ की बात कर रहा है और यहाँ से आपका लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसिलिटी की बात कर रहा है। यही मैं बता रहा था आपसे टेबल कि आपको कैसे याद रखना है, ठीक है। आपसे 1.05 पूछ रहा है किसमें मल्टीप्लाई होता है, तो आप देखिए डेड लोड, लाइव लोड और crane load, dead load, live load, crane load, यानी कि आपका बी आपका क्या हो गया यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो गया। यानी कि दो तरीके से यहाँ क्वेश्चन बनता है, ओके। चाहे तो आपको कॉम्बिनेशन डायरेक्ट दे देगा, वैल्यू दे देगा, वहां से कॉम्बिनेशन पूछ देगा, या फिर आपसे क्या करेगा, ये आपका क्या करेगा कॉम्बिनेशन आपका कोई भी ऑप्शन में वहां पे क्वेश्चन दे देगा, पूछ देगा कितना हम लोग partial safety factor लेते हैं, ओके। आपको दोनों तरीके से याद होना चाहिए। बी आपका करेक्ट आंसर हो गया, ओके। चलिए अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं, question number 7। In the design of RCC structure, the limit state of collapse deals with. Limit state of collapse किससे डील करता है जब हम लोग RCC structure डिजाइन करते हैं। मैंने आपको बताया था कि लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स जो है आपको स्ट्रेंथ एंड सेफ्टी की बात करता है। किसका? स्ट्रेंथ एंड सेफ्टी की बात करता है। इसमें क्या क्या आता है आपका टॉर्सन आ जाता है, आपका कंप्रेशन आ जाता है, ये सब आपका अंडर में आता है। स्ट्रेंथ की बात करता है, ओके। चलिए तो आप ऑप्शन पढ़िए, leakage and water in the structure, loss of durability, discomfort used by excessive deflection. जो ये तीन ऑप्शन है ना आपका, कौन सा, ये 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 तीनों जो ऑप्शन है, ये तीनों जो ऑप्शन है आपका, ये ये और ये, ये बताता है सर आपका limit state of limit state of serviceability की बात करता है, ओके। लेकिन जो सी ऑप्शन आप देख रहे हैं ये बताता है the strength of a structure under the maximum design load, यानी स्ट्रेंथ की बात कर रहा है तो स्ट्रेंथ की बात किसमें करते हैं हम लोग, लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स में करते हैं, यानी कि आपका सी क्या हो गया यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया, okay. C is the correct answer. कितना इंपॉर्टेंट है देख रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज में आपका क्वेश्चन बना रहा है, इसलिए मैं इसको बार बार आपको बता रहा हूं, साथ साथ की रिविजन होते रहे। C is the correct answer. Question number 8 देखिए, which of the following constant factor related stress in steel linearly with strain in adjoining concrete. ये बोल रहा है कौन सा कांस्टेंट फैक्टर हम लेते हैं जब steel linearly with strain adjoining concrete में कन्वर्ट करते हैं। ये क्वेश्चन बोल रहा है ना कि कौन सा वेरिएशन लेते हैं जिसके आपका स्टील को आपके इसमें concrete में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो किसको हम लोग लेते हैं, मॉडुलर रेशियो को लेते हैं। किसको, मॉडुलर रेशियो।
इसको एम से हम लोग लिख रहे हैं। मॉडुलर रेशियो क्या होता है सर? मॉडुलर रेशियो आपका होता है क्या? Modulus of elasticity of steel upon modulus of elasticity of concrete. क्या होता है? Modulus of elasticity of steel upon modulus of elasticity of concrete. ये फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है। इससे फायदा क्या होता है कि आप इसको क्या है, स्टील को आप concrete में कन्वर्ट करते हैं, यानी कि एक मेंबर को दूसरे में आप इसको कन्वर्ट करते हैं, इसलिए इसको लीनियर वेरिएशन होता है। ओके, और क्या होता है एक मॉडुलर रेशियो का एम इक्वल टू क्या होता है, two eighty upon three sigma C B C. ये भी फॉर्मूला आपको याद रखना है आज के बाद, क्योंकि डिटेल में जब पढ़ रहे हैं तो आपको क्या है कि पूरा पहले से आप रिवीजन करके आ रहे होंगे। बस मैं यहाँ पे आपको ब्रशअप करके क्वेश्चन बता रहा हूँ। ये दोनों फॉर्मूला होता है सर, मॉडुलर रेशियो का होता है। ओके, सिग्मा सी भी क्या होता है? ये होता है सर आपका permissible compressive stress in bending, permissible compressive stress in bending. Sigma C जो होता है, सिग्मा सी बी सी होता है, इसको डायरेक्ट एफ सी के अपॉन थ्री कर सकते हैं, यानी कि जो भी आपका कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ ऑफ concrete दिया हुआ रहेगा, तो आपका टेबल दिया हुआ है इस कोड ने, लेकिन मैंने क्या किया, मॉडिफाई करने के लिए एक अप्रोक्सीमेट वैल्यू आता है, एफ सी के अपॉन थ्री निकालिए करिएगा, बीस दिया हुआ तो बीस अपॉन थ्री करिएगा तो आपका डायरेक्ट सिग्मा सीबीसी की वैल्यू आ जाएगा। यहाँ से आप इसको कर सकते हैं, यानी कि कौन सा लीनियर वेरिएशन देता है आपका, मॉडुलर रेशियो देता है। D is the correct answer of this question. ये आपको दोनों मॉडुलर रेशियो का फॉर्मूला पता होना चाहिए। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Question number nine, calculate the limiting moment of resistance in accordance with limit state design of a singly reinforced rectangular beam whose width। Figure बना लीजिए जिससे कि क्वेश्चन आपको बनाने में बहुत आसान हो जाए। ये बोल रहा है सर कि B की जो वैल्यू दिया है, जो आपका B दिया है, कितना दिया है, B दिया है आपका कितना, दो सौ एम एम। ओके, और आपका इफेक्टिव डेप्थ यानी कि एक सेकेंड, ये जो आपका D दिया है कितना दिया है, D आपका दिया है चार सौ एम एम। ये आपका क्या इफेक्टिव डेप्थ आ गया। अब बोल रहा है कि sir beam whose width इतना, इफेक्टिव डेप्थ इतना, consider that grade of steel आपको दे दिया है। ग्रेड ऑफ स्टील यानी कि एफ बाई की वैल्यू दे दिया है, कितना, एफ बाई की वैल्यू दे दिया है चार सौ पंद्रह न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, और कैरेक्टरिस्टिक कंप्रेसिव स्ट्रेंथ दे दिया है आपका एम ट्वेंटी यानी कि ट्वेंटी न्यूटन पर एम एम स्क्वायर दे दिया है। अब आप बता दीजिए कि limiting moment of resistance क्या होता है, क्या limiting moment of resistance क्या होता है चार सौ पंद्रह ग्रेड के लिए। मैंने अभी आपको फॉर्मूला डिराइव करके बताया था।
जो मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस होता है, क्या लिख सकते हैं इसको, compression force into lever arm या फिर और tension force into lever arm, दोनों में से कुछ भी लिख सकते हैं। यानी ऊपर से भी आप ले सकते हैं, नीचे से भी ले सकते हैं। ओके, चलिए मैं ऊपर से ला zero point three six F C K X U B into D minus zero point four two X U, ये आपका क्या आ गया, मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस आ गया। अब आपको पता है कितना आपको पूछा है, 415 ग्रेड के लिए, तो आपको एक्स यू बाई डी कितना होता है सर, कितना होता है 0.48, कितना होता है एक्स यू बाई डी कितना होता है रेशियो, आपने पिछ-, पिछले में आपको टेबल बता चुका हूँ, एक्स यू बाई डी कितना 0.48, यानी कि यहाँ पे से जब एक्स यू निकालिएगा तो कितना आएगा 0.48 इंटू डी कितना दिया हुआ आपका 400। जब इसको आप सोल्व करिएगा तो कितना आएगा आपका एक्स यू कितना आएगा 0.48 इंटू 192 आएगा, कितना 192 एम एम आ गया, एक्स यू की वैल्यू आ गया। अब इसमें क्या क्या सारा वैल्यू आपका देखे दिया हुआ, बी दिया हुआ, एक्स यू दिया, एफ सी के दिया हुआ, बस आपको फॉर्मूला में बस पुट कर देना है। ओके, चलिए आप ध्यान दीजिए, 0.36 इंटू एफ सी के सर कितना दिया, देखिए 20 दिया हुआ है, 20। एक्स यू हम लोग कितना निकाले हैं अभी, एक्स यू सर 192 निकाले हैं, और बी कितना दिया हुआ आपका 200 एम एम दिया हुआ है, 200 इंटू डी कितना दिया हुआ आपका, डी कितना दिया हुआ आपका 400 दिया हुआ है, minus zero point four two into X U one ninety two आपको दिया हुआ है। जब इसको आप सोल्व करिएगा तो आंसर किसमें आएगा सर, न्यूटन एमएम में आएगा। किसमें, न्यूटन एमएम में आपका आंसर आएगा। जब आप इसको किलो न्यूटन मीटर में चेंज करिएगा तो टेन टू माइनस सिक्स से डिवाइड करना पड़ेगा, तो आप इसको सोल्व करके आइएगा तो कितना आंसर आएगा, 88.30 किलो न्यूटन मीटर। क्योंकि किलो न्यूटन मीटर क्या है, इसका यूनिट होता है आपका मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस का। आपका इतना क्या आ गया यहाँ पे आंसर आ गया। तो इस तरह से हम लोग सोल्व कर सकते हैं। कैसे इसका आपको कंसेप्ट बता दिया कि आपको सी इंटू लीवर आर्म करिए या फिर टेंशन इंटू लीवर आर्म करिए, वहां से भी आप सोल्व कर सकते हैं। यानी कि आपका क्या आ गया, ए आपका करेक्ट आंसर आ गया। ये कंसेप्ट है इसके पीछे। तो आप देख रहे होंगे कि फॉर्मूला भी पूछता है, साथ में न्यूमेरिकल भी आता है, तो आपको ऐसे भी ध्यान रखना है। ओके, यानी आपका ए क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया, A is the correct answer. आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which, uh, which is which code is provided guidelines for the design of load for building and structure in terms of dead load? यानी कौन सा यूज हम, कौन सा कोड हम लोग यूज करते हैं डिजाइनिंग करने के लिए जब आपका क्या हो, डेड लोड हो, इसके बारे में सिंपल क्वेश्चन पूछा है। ठीक है, अब देखिए 1893 जो कोड है, ये जो डिफरेंट कोड है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। ये किसके लिए सर, अर्थक्वेक, अर्थक्वेक रेजिस्टेंस किसके लिए? अर्थक्वेक रेजिस्टेंस स्ट्रक्चर के लिए हम लोग ये कोड यूज करते हैं। ये किसके लिए है? Concrete structure for liquid storage. किसके लिए? अगर आप लिक्विड स्टोर कर रहे हैं तो उसके लिए कोड है आपका, किससे बना हुआ है? concrete से बना हुआ है, तो आप I S three three seven zero आप यूज करते हैं। ओके, चलिए, ये कौन सा कोड है सर? I S four five six किसके लिए है? प्लेन एंड रेनफोर्स concrete के लिए है। जो आप सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं उसके लिए कौन सा है? चार सौ छप्पन दो हजार जो कोड है आपके लिए ये है। ओके, चलिए चलिए, जो आपका 875 पार्ट वन है, ये 875 जो है लोड कॉम्बिनेशन की बात करता है। किसकी लोड कॉम्बिनेशन? इसमें जो पार्ट वन जो बात कर रहा है, पार्ट वन करता है सर डेड लोड के लिए। किसके लिए? डेड लोड के लिए। पार्ट टू किसकी बात करता है सर? लाइव लोड के लिए। पार्ट थ्री किसकी बात करता है? सब क्वेश्चन आ चुका है, इसलिए ऐसे में नहीं बता रहा हूं, सारा क्वेश्चन आ चुका है। आपको लाइव लोड का पूछ देगा, पार्ट वन है, पार्ट टू है। सबसे पहले तो यही जानकारी होना चाहिए कि लोड के लिए किसके लिए 875 आपके लोड, लोड के लिए होता है, डेड लोड के लिए, तो उसमें पार्ट वन। पार्ट थ्री किसके लिए होता है सर? विंड लोड के लिए। पार्ट फोर किसके लिए होता है? ये आपका होता है स्नो लोड के लिए। और पार्ट फाइव किसके लिए होता है? load कॉम्बिनेशन के लिए। यानी क्वेश्चन सिर्फ आपसे पूछा कि डेड लोड के लिए कौन सा कोड पूछा है, तो ऑप्शन तो आपका क्या है यहाँ पे डी आपका करेक्ट आंसर होगा, लेकिन आंसर बताना मेरा मोटो नहीं है, आपको और भी कोड के बारे में जानकारी होना चाहिए। यहां से आपने चार कोड सीखा, आगे जैसे जैसे कोड किया जाएगा हम लोग क्या है डिफरेंट डिफरेंट कोड सीखते जाएंगे, यानी कि आपका जब कोर्स पूरा एंड होगा RCC तो आपके पास लगभग 15 से 20 आईएस कोड आ जाएगा, यानी कि आपको वो जब इतना याद कर लीजिएगा उससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं जाएगा। पार्ट वन किसके बारे में करता है सर? डेड लोड के बारे में। पार्ट टू किसके बारे में करता है सर? लाइव लोड के बारे में। पार्ट थ्री किसके बारे में करता है? विंड लोड के बारे में। और पार्ट फोर करता है स्नो लोड के बारे में। और पार्ट फाइव करता है लोड कॉम्बिनेशन के बारे में। यानी कि डी आपका क्या हो गया? डी आपका करेक्ट आंसर हो गया। ओके, आई होप आपको सेशन अच्छा लगा होगा। आपका काम है रिवीजन करके आइए। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।
चलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, अगर आप फ्रेशर हैं, अगर आप फर्स्ट टाइम प्रिपरेशन कर रहे हैं तो सबसे पहले आपका काम है Civil Engineering को पढ़ाई करिए। एग्जाम टारगेट तो बाद में करिए। अगर आप Civil Engineering अच्छे से एक बार पढ़ लिए, कोई भी एग्जाम आपको निकल जाएगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए इफेक्टिव आप पढ़ सकते हैं। तो AEC Plus आपके लाया है डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज। अगर आप AEJE का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसके लिए है विजय बैच, इसमें आपको टेक्निकल के साथ साथ नॉन टेक्निकल भी कंप्लीट आपको प्रिपरेशन कराया जाएगा। अगर आप SSC JE 2024 टारगेट कर रहे हैं तो उसके लिए बैच वन है, इसमें CBT 1, CBT 2 कंप्लीट आपको प्रिपरेशन कराया जाएगा, साथ साथ टेक्निकल के साथ नॉन टेक भी आपको कंप्लीट यहाँ पे कराया जाएगा। मध्य प्रदेश AE, मतलब कि अगर आप मध्य प्रदेश शासन में एसडीओ बनना चाहते हैं, AE बनना चाहते हैं, तो आपके लिए है प्रहार बैच, इसमें आपको टेक्निकल के साथ साथ एमपीजी के भी पढ़ाया जाएगा। इंडिया मोस्ट अवेटेड वैकेंसी कौन सा, RRB JE 2024, जो कि बहुत जल्द इसकी वैकेंसी आने वाली है, उसके लिए बैच है आपके लिए तेजस बैच। कौन सा? तेजस बैच। इसमें आपको कंप्लीट प्रिपरेशन आपको कराया जाएगा सीबीटी वन का। कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका टेक्निकल बहुत अच्छा है, अगर आप नॉन टेक को और स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं, क्योंकि एसएससी का लेवल देख रहे हैं डे बाय डे इंक्रीज होते जा रहा है, तो अभी से आप उसको इंप्रूव करते जाइए डे बाय डे। तो उसके लिए हम लोगों ने बैच लॉन्च किया जिसका नाम है नॉन टेक महापैक। इसमें आपको पूरा नॉन टेक की प्रिपरेशन यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगी। ओके, चलिए एक ही आपका कोर्स क्या है, टारगेटेड बैच है SSC JE 2024 के लिए। इसमें आपको क्या है कि आ, आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में मिल जाएगा डिजिटल बोर्ड पे, तो आप इसको भी देख सकते हैं। बहुत सारे बच्चे को समस्या क्या रहती है कि सर हमने क्वेश्चन पढ़ लिया, थ्योरी पढ़ लिया, लेकिन हम लोग क्वेश्चन प्रैक्टिस कहाँ से करें, क्योंकि आपने जब एग्जाम देने जाते हैं, टीसीएस का कोई भी एग्जाम देने जाते हैं, तो आपको क्या होता है, वहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन नए देखने को मिलते हैं, क्वेश्चन रिपीटेशन होना हो नहीं रहा है। तो आपको जो टीसीएस का डर है, जो टीसीएस फोबिया, उसको दूर भगाने के लिए हम लोगों ने प्रैक्टिस बैच बना दिया है। अगर आप जेई को टारगेट कर रहे हैं तो आपके लिए कौन सा है, अभ्यास जेई बैच। इसमें हम लोग कितना देखने वाले हैं सर, लगभग लगभग हम लोग पांच हजार प्लस क्वेश्चन देखने वाले हैं, यानी टीसीएस का सारा क्वेश्चन आपको यहाँ मिल जाएगा, साथ में स्टेट जेई का क्वेश्चन जितना भी हुआ वो भी मिल जाएगा, साथ में इसमें आपका नॉन टेक्निकल क्वेश्चन मिल जाएगा, यानी कि आपके क्वेश्चन के लिए इधर भटकने की जरूरत नहीं है। और अगर आप AE JE दोनों टारगेट कर रहे हैं तो उसके लिए अभ्यास AE JE बैच, ओके, इसमें हम लोग कितना लगभग 8000 से ज्यादा क्वेश्चन करने वाले हैं। समझ सकते हैं कि इतना नंबर ऑफ क्वेश्चन हम लोगों ने यहाँ पे क्लब कर दिया है कि आपकी प्रिपरेशन को और इफेक्टिव बना सके। और आप देख रहे होंगे कि हम लोग सिर्फ यहाँ पे क्या कर रहे हैं, ऑप्शन टिक नहीं कर रहे हैं, हम लोग पूरे सॉल्यूशन को, पूरे ऑप्शन को हम लोग क्या कर रहे हैं, डिटेल में कर रहे हैं, बता रहे हैं, जिससे कि आपको भविष्य में जो भी एग्जाम देंगे आप उससे कनेक्ट कर सकते हैं। ओके, चलिए अब क्या है कि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं कि चाहते हैं कि सर हम कम टाइम में सब्जेक्ट को रिकॉल करना चाहते हैं, सब्जेक्ट को रिवाइज करना चाहते हैं। तीन महीना बचा है सर मेरे पास, तीन महीने के अंदर हम चाहते हैं सर एक कंप्लीट हमारा क्या हो सब्जेक्ट पढ़ भी ले, रिवीजन भी हो जाए और पूरा सब्जेक्ट रिकॉल हो जाए। तो हम लोगों ने क्रैश कोर्स लॉन्च किए हैं, इसका नाम है fast track batch SSC JE 2024 के लिए। इसमें आपको टेक्निकल नॉन टेक्निकल दोनों मिल जाएगा। आपको क्या काम है, आपको नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है, आपको यहाँ क्रिप्स मैनर में सब कुछ मिल जाएगा। बस आपका काम है सब्जेक्ट को रिकॉल करिए, रिवाइज करिए और प्रैक्टिस बैच से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। ओके, चलिए, अब कुछ स्टूडेंट ऐसे भी हैं जिनका पार्टिकुलर सब्जेक्ट लगता है कि वीक है। कोई भी सब्जेक्ट अगर आपका वीक है तो वो आप उसको भी स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, आपको मिल जाएगा रिकॉर्डेड फॉर्म में, चाहे आप सिविल से हैं, मैकेनिकल से हैं, इलेक्ट्रिकल के हैं, कोई भी ब्रांच से आप इसको देख सकते हैं। अब ये सब मिलेगा कहाँ सर? ये मिलेगा आपको कहाँ? आप गूगल प्ले स्टोर पे जाना है, आपको AEC Plus एप्लीकेशन क्या है डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद आप मोबाइल वेरिफिकेशन कर लीजिए। मोबाइल वेरिफिकेशन करने के बाद जो भी आपको क्या है, जो भी सेशन आपको लेना है, जो भी आपको प्रैक्टिस सेशन लेना है, जो भी आप थ्योरी लेना चाहते हैं, आप उसको यहाँ से देख ले सकते हैं। वहाँ पे आपको बहुत सारा डेमो लेक्चर डला हुआ है। आपका काम है एनालिसिस करिए कि आप किस कैटेगरी में लाई करते हैं। आपको प्रैक्टिस करना है, आपको आपको थ्योरी पढ़ना है, आपको देखना है, रिकॉल करना है, तो उस हिसाब से आप पहले डेमो लेक्चर को आप एनालिसिस कर लीजिए, सेटिस्फाई होइए, तब आप जाके इनरोल कर सकते हैं। ओके, चलिए सर, ये सब जो पढ़ा रहे हैं इसका पीडीएफ कहाँ मिलेगा? पीडीएफ आपको AEC Plus एप्लीकेशन के टेलीग्राम चैनल पे आपको ऐड हो जाना है। यहीं पे सारा आपको इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी यहीं आपको मिलते रहेगा। आई होप आपको आज का सेशन अच्छा लगा होगा। अगर आप चैनल पे नए हैं तो लाइक करें, दोस्तों के बीच में शेयर करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन को प्रेस कर लें, जिससे आपको इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। ओके, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। जब तक बाय बाय, टेक केयर।